हलो गाईज आज हम बात करने वाले हैं variables की तो अगर हम बात करते हैं research aptitude की तो research aptitude को समझने के लिए statistics को समझने के लिए बहुत जरूरी है कि आपको variables क्या है पता होना चाहिए variables से ही सारी कहानी start होती है और धीरे-धीरे हम जो है अलग-अलग testings की और जाते हैं या आगे वाले वीडियो में हम बढ़ेंगे अब क्योंकि research aptitude एक बहुत ही important topic है paper one में और सबसे ज़्यादा problem बच्चों को इसी में होती है सबसे ज़्यादा questions जो है इसी में गलत होते हैं तो इसको हम आज cover करने वाले हैं कि variable क्या होते हैं और उसके कितने types होते हैं एक चीज में आपको inform करना चाहता हूँ कि अगर आपको ये पता नहीं है कि इस बार जो June में paper हुए थे UGC net के उसके free mock test available है exam coach.in पे तो please exam coach.in पे जाएं कोई login करने की ज़रुत नी कोई sign in करने की ज़रुत नी बस जाए UGC net select करें paper on select करें और वहाँ पे अपने free mock test जितन measurable characteristic that varies. measurable characteristic का मतलब ये है कि कोई भी चीज जिसको मापा जा सकता है और कोई भी चीज जो vary होती है, vary मतलब उपर नीचे होती है, कम जादा होती है, वो variable है. तो इस दुनिया में कोई भी चीज है, वो हमेशा एक सी तो रहती नहीं है, उसके गुडों में, उसके लक्षडों मे हर समय कोई नहीं परिवर्तन होता रहता है, कोई नहीं कोई change होता रहता है. जब भी हम गाई research करते हैं, तो research का एक ही है होता है, कि भाई ये जो change है, ये आखिर क्यों हो रहा है? ये जो change हुआ, अगर past की बात करें, historical अगर research है, तो change हुआ, वो क्यों हुआ, क्या उसके कार कारण थे, ठीक है? तो हम हमेशे research में क्या करते हैं, किसी change के बारे में बात करते हैं, और ये बात करते हैं, कि इसका कारण क्या है? तो ये जो relationship होती, इसको हम कहते है, cause and effect. तो दुनिया में कोई भी चीज अगर हो रही है, या इसको research के term में बोलें, कि दुनिया में अगर क कोई भी चीज है, जो एक variable, अगर किसी भी चीज को हम मानें, तो उसमें जो change होता है, उसका कोई ना कोई कारण जरूर होता है, जो कारण इंसानों को ऐसा हो सकता है, कि पता ना हो. बस उसी का पता करना, उसी cause का पता करना, कि किस cause से क्या effect होता है, यही research है. क्योंकि हमारा teaching related subject है, इसलिए हम यहाँ पे जो research का example लेते हैं, वो teaching से related लेते हैं. Suppose एक class है, जहाँ पे experiment हो रहा है, कि किस teaching method से बच्चों का test score अच्छा आता है, यानि कि एक class में experiment हो रहा है, दो-तीन टाइप के teaching methods यूज किये जा रहे हैं, और उससे ये देखा जा रहा है कि किस particular teaching method का प variable क्या होगा, इसमें variable जो चीजें बदल रही हैं, अब आप example में देखें, क्या क्या चीजें बदल रही हैं, जैसे teaching method बदल रहे हैं, अलग-अलग methods को हम use करके देख रहे हैं, तो teaching method एक variable हो गया, इसके अलबा हम यह देख रहे हैं कि test score कैसा आएगा, तो test score भी जाहिसी बा देखा जाए तो type जो है variable के बहुत जादा होते हैं, लेकिन आज हम बिलकुल core types की बात करेंगे, जिसको आप अगर समझ जाते हैं, तो बाकी variants आप कहीं भी पढ़ेंगे, तो आपको तुरंत समझ में आ जाएंगे, तो आईए bookish language से इसको translate करते हैं, बिलकुल easy साधरन बोल परचाल वाली language में, सबसे पहला type है independent variable, तो जब भी research होती है, तो जो researcher होता है, वो क्या करता है, जैसे मैंने आपको बताया कि एक relationship होता है cause and effect का, मतलब कोई cause होता है, कोई कारण होता है, कोई reason होता है, तो उसका effect हम मापते हैं कि क्या effect आया, तो इस example में मैंने बोला कि teaching के अगर methods बदलते हैं, तो हम यह देखते हैं कि उसका effect पढ़ाई पर क्या आया, test के score पर क्या आया, ठीक है, तो जब researcher किसी भी variable को अपनी मर्जी से बढ़ा घटा सकता है, ताकि वो effect को माप पाए, तो उसको independent variable कहते हैं, तो cause and effect में मैंने बताया, teaching method और test score, यानि कि जो teaching method है, researcher क्या कर रहा है, कि इसको अपने मर्जी से घटा बढ़ा रहा है, ये मापने के लिए कि test score क्या आ रहा है, तो जिसको भी हम अपनी मर्जी से research में घटा बढ़ा सकते हैं, for example, यहाँ पे teaching method जो है, यह आपका independent variable हो जाएगा, I hope यह आपको clear हो गया होगा, आईए अब बात कर dependent variable क्या होता है, तो same इसी चीज़ को हम लेके चलते हैं, तो teaching method क्या आता है, independent घटा बढ़ा सकते है, तो जब भी हम independent variable को घटाते बढ़ाते हैं, तो जो भी effect आता है, उसको हम dependent variable क्याते हैं, निर्भरचर क्याते हैं, क्यों? क्योंकि यह जो test score है, ये पूरे निर्भर करते ह कि teaching method क्या यूज हो रहा है तो आप यहां पर ध्यान देनी हो रहा है कि यह जो test score है इस पर हमारा कोई control नहीं है इसको तो हम एक तरीके से हमाले dependent है यह निर्भर करता है कि teaching method क्या use हो रहा है तो I hope कि यह भी आपको समझ में आ गया होगा कि independent और dependent variables क्या होते हैं यही दोनों एक कर लेते हैं जो काफी बच्चों के लिए बहुत confusing हो सकता है सबसे पहला है mediator या intervening variable दूसरा है moderator variable तो mediator moderator एक ही जैसे शब्द हैं इनके जो concepts है वो भी थोड़े abstract हैं गूर हैं तो इस समझने में थोड़ी problem हो सकते हैं आइए इसको decode करते हैं और cell शब्दों में समझते हैं सबसे पहले बात करते हैं intervening या mediator variable की तो हमेशा guys ध्यान दीजे कि हमने अभी अभी cause and effect की बात की थी कि अगर हम teaching methods को change करते हैं तो इसका जो effect पड़ेगा वो हमारा dependent variable पड़ेगा यानि कि test score क्या हरा है लेकिन ऐसा भी कभी कभी होता है कि ये जो cause वाला variable है ये सीधे सीधे इसको effect ना करें सीधे सीधे test score को effect ना करें बीच में एक और variable हो जो इसको effect करें तो इसका मतलब क्या है कि ऐसा हो सकता है कि जो teaching method है अगर हम teaching method बदल दें तो ऐसा हो सकता है कि वो direct test score पे effect ना करें ऐसा हो सकता है कि वो पहले students के concentration पे काम कर रहा हो और क्योंकि student का concentration जादा हो score तो बढ़ेगा वो तो बात सही है लेकिन actually में क्या हो रहा है कि अच्छा teaching method बच्चों का concentration बढ़ा रहा है और उस concentration के बढ़ने की वजह से test score अच्छा आ रहा है तो हमेशा ध्यान रखें mediator variable जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि जो बीच में आता है यानि कि जो causal variable या जो independent variable है वो mediator variable पर effect करता है and then mediator variable जो है वो effect करता है आपका dependent variable पर तो यह जो relationship है इसमें जो बीच में variable आप कहा आया यह mediator variable या intervening variable कहलाता है अब बात करते हैं moderator variable तो जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है moderator यानि कि जो moderate करे या modify करे कभी कभी क्या होता है कि कुछ ऐसे characteristics होते हैं ज जो की जो हम cause and effect ये देख रहे हैं independent और dependent variable में उसको क्या करते हैं उसको modify करते हैं किसी किसी subject के अंदर इसके चोटा से example देख लेते हैं कि अगर हम teaching methods यूज कर रहे हैं अलग-अलग test scores देखने के लिए तो ऐसा हो सकता है कि जो method है English बोलने वाले बच्चे हैं उन पर ये method अ अच्छा काम नहीं कर रहा है तो ये जो language है ये language हमारा क्या होगा moderator variable क्योंकि वो moderate कर रहा है चीजों को और ज्यादा इसका मतलब कि teaching method जो हमने लिया वो काम तो दोनों पर अच्छा कर रहा है लेकिन जिनको English आ रही है ये जो English है ये एक और moderator variable है उस moderator variable की संगत में उसके influence मे जो है वो बच्चे और जादा अच्छे से सीख पा रहे हैं तो moderator variable subject में available होता है अगर वो present होता है तो वो affect करता है हमारे cause and effect के relationship को आगे हम बात करते है control and extraneous variables को ये भी थोड़े कठेन है और ये भी जानना थोड़ा सा जरूरी है क्योंकि इससे questions आ सकते हैं तो सबसे पहले ह भी बात करते हैं अब control variable क्या होता है चलि हमने independent, dependent क्या होता है, mediator और moderator क्या होता है सब हमने समझ लिया, अब यहां पर फिर से दो टाइप और अलग आ गए है control variable और extraneous variable ये क्या होते हैं इनको समाझ लेते हैं, control variable मतलब ये है कि जन variable को हमको neutralize करके रखना होता है जिनको control कर के रखना होता है अब यह bookish language है इसको तोड़ा सरल कर लेते हैं तो फिर से हम उस एक्जांपल पर चले जाते हैं जिसके बारे में हम बार-बार बात कर रहे हैं cause and effect teaching methods बदलते हैं तो उसके बाद जो उसका test score है बच्चों का वो बढ़ता या घटता है teaching method के बदलने से तो अब एक मुझे बात बताए कि जो test score का घटना या बढ़ना है क्या ये teaching method पे ही use होता है या और भी कई चीज़ें हैं अगर इसमें डाल दी जाए इस जगा पे तो उससे भी test score बढ़ या घट सकता है for example अगर हम teaching aids की बात कर लें suppose teaching method हम एक use करें particular लेकिन अगर उसमें हम teaching aids बदलें suppose एक teacher है वो projector से पढ़ा रहा है एक teacher बिना projector के पढ़ा रहा है तो teaching method तो अपनी जगा सही है वो effect करता है test score पे लेकिन अगर projector और non projector class भी रखें तो उसका भी effect test score पे पढ़ सकता है projector वालों को ज़्यादा समझ में आएगा बच्चों को जो projector नहीं है जहां पे वहां कम समझ में आएगा तो ऐसा नहीं है कि केवल teaching method का ही effect पढ़ता है test score पे ऐसे बहुत सारी चीज़ें हम include कर सकते हैं इस जगा पे इस cause वाली जगा पे बहुत सारे variable include कर सकते हैं जिससे की test score पे फर्क पढ़े लेकिन अगर हम research जो है केवल teaching method की कर रहे हैं तो भाई इसमें बहुत जरूरी है कि दूसरे जितनी भी चीज़ें हैं जो test score पे effect करती हैं उनको neutralize कर दो नहीं तो फिर समझ भी नहीं आएगा किस चीज़ से किस फर्क पढ़ आए तो अगर आप teaching method की research कर र प्रोजेक्टर यूज़ करने तब अच्छा हो रहा है या teaching method बदलने तब अच्छा हो रहा है इसलिए control variable के मतलब है कि हम वो variables यो neutralize कर देते हैं ताकि हम जो selected variable है उसी से effect पता कर पाएं अपने dependent variable पे अब बात करते हैं extraneous variable की तो extraneous variable वो होते हैं जिस पर की researcher का कोई control नहीं ह होता है और वो result को बहुत प्रभावित भी करते हैं क्यूंकि researcher का control नहीं है extraneous variable पे तो कुछ किया नहीं जा सकता है लेकिन हाँ ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि भाईया कुछ variable अलग से कोई चीज जो है वो प्रभावित कर रही है test score को यानि कि अपने dependent variable को तो इसक सकता है कि students के अंदर motivation ही ना हो तो ये जो ठके होना है motivation ना होना है ये क्या है ये extraneous variable है ये बाहर की चीज़े सर्च के बाहर की चीज़े जो की cause and effect को जो है प्रभावित कर रही है छोटास example ये भी ले सकते हैं कि हमने teaching method तो बहुत अच्छा कर दिया लेकिन हमने AC नहीं लग बिल्कुल सलशब्दों में I hope कि मैंने आपको समझाया होगा तो जैसे भी आपकी राय है क्या हमें आगे करना चाहिए इस वीडियो में आपको क्या समझ वेया है क्या नी समझ वेया है प्लीज कमेंट बॉक्स में हमको बताएं और वीडियो अगर पसंद आते हैं तो प्ली